Hello friends, welcome to Sarkari result Adda. दोस्तों आज हम फिर लेकर आए हैं नई जॉब की जानकारी जो हरियाणा पुलिस द्वारा निकाली गई है। दोस्तों आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी और फॉर्म भरने के बारे में बताया जाएगा, लेकिन इससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें, जिससे आपको सभी लेटेस्ट जॉब का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए बात करते हैं जॉब के बारे में डिटेल में। पोस्ट की बात करें तो इसमें कांस्टेबल की पोस्ट है और एसआई की वैकेंसी है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 6400 वैकेंसी है। सैलरी की बात करें तो कांस्टेबल की सैलरी 21,700 से 69,100 है और एसआई की सैलरी 35,400 से 1,12,400 है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो पुलिस कांस्टेबल के लिए कैंडिडेट को 12वीं पास होना चाहिए तथा एसआई के लिए ग्रेजुएट पास होना चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो एसआई के लिए 21 से 27 साल होनी चाहिए तथा कांस्टेबल के लिए एज जो है 18 से 25 साल के बीच होनी चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें इसमें written test, computer based test होगा, उसके साथ साथ फिजिकल टेस्ट होगा। फॉर्म भरने का लास्ट डेट जो है 26 जून 2019। आप इससे पहले फॉर्म को जरूर फिलअप कर दें। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां पर जाकर क्लिक करके क्लिक here के सामने, अप्लाई here के सामने क्लिक करके फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसका लिंक जो है 12 जून से ओपन होगा। तो चलिए बात करते हैं डिटेल एडवर्टाइजमेंट की। दोस्तों एडवर्टाइजमेंट जो है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा निकाला गया है। अगर डेट ऑफ पब्लिकेशन की बात करें तो 9 जून को ये एडवर्टाइजमेंट निकला है तथा इसका फॉर्म भरने का जो डेट है 12 जून 2019 से स्टार्ट होगा। जैसे इसका लिंक ओपन हो जाएगा, एक नया वीडियो बना देंगे कि आपको कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, आप उसको फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं उसे देखकर। तो फॉर्म भरने का लास्ट डेट जो है 26 जून 2019 है तथा फीस जमा करने की लास्ट डेट 28 जून 2019 है। अब बात करते हैं नंबर ऑफ पोस्ट की। तो कैटेगरी नंबर 1 में टोटल 5000 वैकेंसी है, जिसमें जनरल के लिए 1800 है, एससी के लिए 900 है, बीसीए के लिए 700 है, बीसीबी के लिए 400 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 500 है, ईएसएम और जनरल के लिए 350 है, ईएसएम एससी के लिए 100 है, ईएसएम बीसीए के लिए 100 है, ईएसएम बीसीबी के लिए 150 है। तथा बात करते हैं कैटेगरी नंबर 2 की, इसमें टोटल 1000 पोस्ट है फीमेल कांस्टेबल के लिए, जिसमें जनरल के लिए 360 है, एससी के लिए 180, बीसीए के लिए 140, बीसीबी के लिए 80, ईडब्ल्यूएस के लिए 100 है, ईएसएम जनरल के लिए 70 है, ईएसएम एससी के लिए 20 है, ईएसएम बीसीए के लिए 20 है, ईएसएम बीसीबी के लिए 30 वैकेंसी है। दोस्तों अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें कैंडिडेट को जो है 12वीं पास होना चाहिए कम से कम तथा 10वीं में जो है हिंदी और या फिर संस्कृत होना चाहिए। अगर फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए हाइट जो है 170 सेंटीमीटर है, चेस्ट जो है 83 सेंटीमीटर होना चाहिए तथा फुलाने पे 87 सेंटीमीटर होना चाहिए, 4 सेंटीमीटर जो है एक्सपेंशन होना चाहिए मिनिमम। तथा रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए जो है 168 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए तथा चेस्ट जो है 81 सेंटीमीटर तथा फुलाने पे 85 सेंटीमीटर होना चाहिए। अब बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट की।
तो इसमें हाइट जो है 158 सेंटीमीटर जनरल कैटेगरी के लिए है तथा बाकी सभी के लिए 156 सेंटीमीटर होनी चाहिए हाइट। दोस्तों जो फिजिकल स्टैंडर्ड है ये केवल क्वालिफाइंग होगा। एज जो है कैंडिडेट की 18 से 25 साल के बीच होनी चाहिए। अगर पे स्केल की बात करें तो 21,700 से 69,100 लेवल 3 का है। अब बात करते हैं कैटेगरी नंबर 3 की। इसमें टोटल 400 वैकेंसी हैं, सब इंस्पेक्टर की हैं जो कि मेल कैंडिडेट के लिए है। इसमें जनरल के लिए 144 है, एससी के लिए 72 है, बीसीए के लिए 56 है, बीसीबी के लिए 32 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 40 है, ईएसएम जनरल के लिए 28 वैकेंसी है तथा ईएसएम एससी के लिए 8 है, ईसीएम और ईएसएम बीसीए के लिए 8 वैकेंसी, ईएसएम बीसीबी के लिए 12 वैकेंसी है। अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें कैंडिडेट को ग्रेजुएट पास होना चाहिए तथा 10वीं में हिंदी या फिर Sanskrit as a one subject होना चाहिए। अगर हाइट की बात करें तो इसमें मेल कैंडिडेट की केवल वैकेंसी है। जनरल कैटेगरी के लिए 170 सेंटीमीटर हाइट तथा 83 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए तथा फुलाने पे 4 सेंटीमीटर यानी 87 सेंटीमीटर होना चाहिए तथा बाकी सभी कैंडिडेट के लिए 168 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए तथा चेस्ट जो है 81 सेंटीमीटर तथा फुलाने पे 4 सेंटीमीटर होना चाहिए। एज की बात करें तो इसमें एज जो है कैंडिडेट की 21 से 27 साल के बीच होनी चाहिए और पे स्केल जो है 35,400 से 1,12,400 है। लेवल 6 का पे स्केल है, सेल 1। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की। तो कैटेगरी वाइज बात करें तो कैटेगरी नंबर 1 और 2 के लिए मेल कैंडिडेट के लिए 100 रुपये फीस है तथा female non resident of Haryana के लिए अदर स्टेट के कैंडिडेट के फीमेल कैंडिडेट के लिए 100 रुपये फीस है। बाकी हरियाणा की फीमेल कैंडिडेट के लिए 50 रुपये फीस है तथा SC ST SC BC EWS candidate के लिए मेल के लिए 25 रुपये फीस है, फीमेल के लिए 13 रुपये फीस है और एक्स सर्विसमैन ऑफ हरियाणा के लिए कोई भी फीस नहीं है। अब बात करते हैं क्राइटेरिया ऑफ सिलेक्शन, एग्जामिनेशन और सिलेबस की। तो नॉलेज टेस्ट जो है 80% वेटेज होगा इसका तथा फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट जो है इसमें केवल मेल कैंडिडेट के लिए टेस्ट डिस्टेंस जो है 2.5 किलोमीटर होगा, जिसमें क्वालिफाइंग टाइम जो है 12 मिनट होगा तथा फीमेल के लिए 1 किलोमीटर होगा, जिसमें 6 मिनट में आपको क्वालिफाई करना होगा और एक्स सर्विसमैन के लिए जो है 1 किलोमीटर क्वालिफाइंग होगा टेस्ट ड्यूरेशन, जिसमें आपको 5 मिनट में क्वालिफाई करना है। दोस्तों अधिक जानकारी के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां पर जाकर डिटेल में पढ़ सकते हैं। और इसका फॉर्म जो है 12 जून से ओपन होगा, उस दिन हम एक नया वीडियो बना देंगे कि फॉर्म कैसे भरना है, आप उसको देख के फॉर्म को फिलअप कर लेना। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें तथा इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और ये वीडियो देखने के लिए तथा हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।